इस वीडियो में मैं आपको फाइव ऐसे डेजर्ट एयर कूलर के बारे में बताने वाला हूं जिन्हें आप दस हज़ार रुपए के अंदर के प्राइस में खरीद सकते हैं। इन सभी डेजर्ट कूलर के वाटर टैंक की कैपेसिटी सत्तर लीटर से ज़्यादा की है और ये सभी अच्छी क्वालिटी के हैं और कस्टमर्स ने भी इन्हें बहुत अच्छा रिव्यू दिया हुआ है। अगर आपकी इन कूलर से रिलेटेड कोई क्वेरी है तो वो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, मैं मैक्सिमम कमेंट का रिप्लाई करता हूं। तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं सबसे ज्यादा बिकने वाले डेजर्ट एयर कूलर के बारे में, जो है Crompton Ozone desert air cooler. इस कूलर का अनबॉक्सिंग मैंने पिछले साल किया था और अभी भी मैं इसे यूज कर रहा हूँ। यह कूलर मैक्सिमम एक सौ नब्बे वाट का पावर कंज्यूम करता है और यह पचपन लीटर, पचहत्तर लीटर और अठासी लीटर के तीन वेरिएंट में आता है। यह बहुत अच्छे फिनिश के साथ आता है और मजबूत प्लास्टिक का बना हुआ है। स्पीड को कंट्रोल करने के लिए इसमें कंट्रोल नॉब लगा है जिसमें हाई, मीडियम और लो का ऑप्शन मिलता है। फंक्शन बटन का यूज करके आप water pump, pump plus swing और केबल स्विंग को सेट कर सकते हैं। इसके लोअर्स को मैनुअली हाथ से सेट करना पड़ता है जो कि इसका एक माइनस पॉइंट है। इसमें मीडियम साइज का आइस चैम्बर है जिसमें आप बर्फ डालकर सुपर कूलिंग पा सकते हैं। आगे की तरफ वाटर इनलेट है जहां से आप आसानी से पानी भर सकते हैं। ये वाटर इनलेट थोड़ा हार्ड होता है और आसानी से ओपन नहीं होता है, लेकिन ये इतना बड़ा है कि इससे वाटर टैंक में डायरेक्ट बर्फ भी डाल सकते हैं। इसके जस्ट नीचे की तरफ वाटर लेवल इंडिकेटर बना है जिसमें मार्किंग की गई है। इसके कैस्टर व्हील बहुत ही मजबूत हैं और स्मूथली काम करते हैं। इसके कैस्टर व्हील में लॉक भी मिलता है। बॉटम में वाटर रिलीज प्लग है जिससे पानी को बाहर निकाला जा सकता है। यह कूलर ऑटो फिल फीचर के साथ आता है जिसका फायदा यह है कि वाटर टैप कनेक्ट होने पर पानी कम होने की कंडीशन में यह ऑटोमेटिकली टैंक में पानी भर देता है। इसके तीनों तरफ बहुत ही अच्छी क्वालिटी के हनीकॉम्ब कूलिंग पैड लगे हुए हैं और इसमें लगभग पांच फुट की लंबाई का पावर कॉर्ड मिलता है। इसके बैक हनीकॉम्ब को बड़े आसानी से ओपन किया जा सकता है। कंपनी इस पर बावन फुट तक एयर थ्रो का वादा करती है, लेकिन इसमें तीस फुट तक का पावरफुल एयर थ्रो मिलता है। इसके पचहत्तर लीटर के वेरिएंट की चौड़ाई इकसठ सेंटीमीटर, गहराई चालीस पॉइंट पाँच सेंटीमीटर और ऊंचाई एक सौ बीस सेंटीमीटर है। इसका वेट चौदह किलो पाँच सौ ग्राम है और इस पर एक साल की वारंटी मिलती है। यह मेड इन इंडिया कूलर है और इसका प्राइस दस हजार से ग्यारह हजार रुपए के आसपास रहता है। लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप वहां से इसका लेटेस्ट प्राइस चेक कर सकते हैं। Best desert cooler under ten thousand की इस लिस्ट में अगला कूलर है Orient Electric desert air cooler. Orient का यह कूलर बेहतरीन फिनिश के साथ आता है और इसमें मजबूत प्लास्टिक बॉडी यूज हुआ है। इसके वाटर टैंक की कैपेसिटी पचासी लीटर की है और यह मैक्सिमम दो सौ वाट का पावर कंज्यूम करता है। कंपनी इस पर पचपन फुट तक एयर थ्रो का दावा करती है, लेकिन इसमें तीस फुट तक का पावरफुल एयर थ्रो मिलता है। इसमें आगे की तरफ वाटर लेवल इंडिकेटर बना है और यह भी ऑटो फिल फंक्शन के साथ आता है। इसमें मोटराइज्ड वर्टिकल लोअर्स यूज हुए हैं। इसके तीनों साइड में बेहतरीन हनीकॉम्ब कूलिंग पैड यूज हुआ है और ऊपर की तरफ मीडियम साइज का आइस चैम्बर मिलता है। फैन की स्पीड को कंट्रोल करने के लिए इसमें कंट्रोल नॉब लगा है और इसमें थ्री स्पीड सेटिंग का ऑप्शन मिलता है। फंक्शन नॉब का यूज करके पंप और स्विंग को कंट्रोल किया जा सकता है। इजी मोबिलिटी के लिए इसमें कैस्टर व्हील लगा हुआ है। बात करें इसके डायमेंशन की तो इसकी चौड़ाई बासठ सेंटीमीटर, गहराई उनचास सेंटीमीटर और ऊंचाई एक सौ ग्यारह सेंटीमीटर है। इस पर एक साल की वारंटी मिलती है और यह मेड इन इंडिया कूलर है। इसका प्राइस दस हजार से ग्यारह हजार रुपए के आसपास रहता है। लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप वहां से इसका लेटेस्ट प्राइस चेक कर सकते हैं। अगला डेजर्ट कूलर जिसे आप दस हजार रुपए के अंदर के प्राइस में खरीद सकते हैं वो है हिंदवेयर का स्नोक्रेस्ट आर्कटिक कूलर। यह कूलर नब्बे लीटर के वाटर टैंक की कैपेसिटी के साथ आता है और मैक्सिमम दो सौ वाट का पावर कंज्यूम करता है।
इसकी बॉडी ए बी एस की बनी है और यह लगभग तीस फुट तक का पावरफुल एयर थ्रो देता है। इसमें आगे की तरफ वाटर लेवल इंडिकेटर बना है और इसके लोअर्स को पूरी तरह से बंद किया जा सकता है, जिससे कूलर में मच्छर वगैरह जाने का डर नहीं रहता है। इसके तीनों साइड में हनीकॉम्ब कूलिंग पैड लगा है और इसमें थ्री स्पीड का ऑप्शन मिलता है। फंक्शन बटन का यूज करके आप पंप और स्विंग को कंट्रोल कर सकते हैं। पीछे की तरफ कार्ड वाइंडर है और इजी मोबिलिटी के लिए इसमें कैस्टर व्हील लगे हुए हैं। इसकी चौड़ाई सत्तर सेंटीमीटर, गहराई चालीस सेंटीमीटर और ऊंचाई एक सौ चौंतीस सेंटीमीटर है और इस पर एक साल की वारंटी मिलती है। यह मेड इन इंडिया कूलर है और इसका प्राइस दस हजार से ग्यारह हजार रुपए के बीच रहता है। डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से आप इसका लेटेस्ट प्राइस चेक कर सकते हैं। इसके अलावा आप हिंदवेयर की तरफ से आने वाले इस डिजर्ट कूलर को भी खरीद सकते हैं। इसके वाटर टैंक की कैपेसिटी पचासी लीटर की है और यह मैक्सिमम दो सौ वाट का पावर कंज्यूम करता है। इसके लोअर्स पूरी तरह से बंद नहीं होते हैं और इसमें ऑटोफिल का फंक्शन भी नहीं मिलता है, लेकिन इसका प्राइस दस हजार रुपए के अंदर रहता है। अब बात करते हैं Bajaj D C twenty fifty desert air cooler के बारे में। बजाज का यह डिजर्ट कूलर सत्तर लीटर के वाटर टैंक की कैपेसिटी के साथ आता है और मैक्सिमम दो सौ वाट का पावर कंज्यूम करता है। इसमें हेक्सा कूल और टर्बो फैन टेक्नोलॉजी का यूज किया गया है। कंपनी इस पर अस्सी फुट तक एयर थ्रो का दावा करती है, जो कि बिल्कुल गलत है। आपको इस पर पच्चीस से तीस फुट का पावरफुल एयर थ्रो मिल सकता है। इसके तीन साइड में अच्छी क्वालिटी का हनीकॉम्ब कूलिंग पैड यूज हुआ है। स्पीड और फंक्शन को कंट्रोल करने के लिए इसमें दो कंट्रोल नॉब लगे हैं। इसकी चौड़ाई साठ सेंटीमीटर, गहराई पचास सेंटीमीटर और ऊंचाई एक सौ आठ पॉइंट पाँच सेंटीमीटर है और इस पर दो साल की वारंटी मिलती है, क्योंकि बजाज के मैक्सिमम कूलर्स पर दो साल की वारंटी मिलती है। यह कूलर मेड इन इंडिया है और इसका प्राइस नौ हजार से दस हजार रुपए के बीच रहता है। डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से आप इसका लेटेस्ट प्राइस चेक कर सकते हैं। अगर आप बजाज कंपनी का बड़े वाटर टैंक की कैपेसिटी वाला कूलर चाहते हैं तो आप Bajaj D M S ninety neo desert air cooler को खरीद सकते हैं। यह कूलर भी बहुत ज्यादा पसंद किया जाता है, लेकिन इसका प्राइस दस हजार रुपए से ग्यारह हजार रुपए के बीच रहता है। और फाइनली बात करते हैं ओनिडा की तरफ से आने वाले इस डिजर्ट एयर कूलर के बारे में, जो कि साठ लीटर और पचहत्तर लीटर के वाटर टैंक की कैपेसिटी के दो वेरिएंट के साथ आता है और मैक्सिमम एक सौ नब्बे वाट का पावर कंज्यूम करता है। इसमें पच्चीस से तीस फुट तक का पावरफुल एयर थ्रो मिलता है और तीनों साइड में बहुत ही अच्छी क्वालिटी का हनीकॉम्ब कूलिंग पैड यूज हुआ है। इसमें दो कंट्रोल नॉब लगे हैं जिनसे फैन स्पीड, पंप और स्विंग को कंट्रोल किया जा सकता है। इसमें थ्री फैन स्पीड का ऑप्शन मिलता है। यह कूलर भी ऑटोफिल फंक्शन के साथ आता है और ऊपर की तरफ मीडियम साइज का आइस चैम्बर मिलता है। इसमें भी इजी मोबिलिटी के लिए कैस्टर व्हील लगे हुए हैं। इसके पचहत्तर लीटर के वेरिएंट की चौड़ाई चालीस पॉइंट सात सेंटीमीटर, गहराई बासठ सेंटीमीटर और ऊंचाई एक सौ अठारह सेंटीमीटर है। इसका वेट उन्नीस किलो पाँच सौ ग्राम है और इस पर एक साल की वारंटी मिलती है। तो इस तरह से इस वीडियो में मैंने फाइव ऐसे डिजर्ट एयर कूलर के बारे में बताया है जिन्हें आप दस हजार रुपए के अंदर के प्राइस में खरीद सकते हैं। इन सभी कूलर का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया है, आप वहां से इनका लेटेस्ट प्राइस चेक कर सकते हैं। वीडियो यूजफुल लगे तो इसे लाइक और शेयर करें और इसी तरह के वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.